क्या हाल है भाई लोग, welcome back to the channel. और इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि मुझे ऐसा क्यों लगता है कि Bull Run 2.0 या फिर एक नया जो हम लोग यहाँ पे मार्केट का सेंटिमेंट्स बना रहे हैं, कहीं ना कहीं ये मार्केट काफ़ी बुलिश हो रही है और बहुत सारे ऑल्ट कॉइन्स, इवन बिटकॉइन एक नया ऑल टाइम हाई बना सकता है, Ethereum डेफिनेटली नया ऑल टाइम हाई बना सकता है। और ओवरऑल मुझे लगता है कि एक नया Bull Run की तैयारी यहाँ पे हो रही है, नया Bull Run यहाँ पे बिल्ड हो रहा है। क्यों, मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा मुझे ऐसा क्यों लगता है। ऑफकोर्स ये कोई फाइनेंशियल एडवाइस नहीं हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, बट मुझे यहाँ पे जो सेंटिमेंट्स हैं बहुत स्ट्रांग लग रहे हैं और मैं आपको रीज़न बता चाहता हूँ कि अगर होता है Bull Run तो उसका बड़ा रीज़न क्या हो सकता है, right. So welcome back and of course like and subscribe पहले कर देना। So let's start with this market first. तो बिटकॉइन ऑफकोर्स 46,794 पे आज ट्रेड हो रहा है। I think 48,000 के आसपास भी बिटकॉइन टच हो गया था। यहाँ पे थोड़ा सा हम लोग को देखने को मिला यहाँ पे गिरावट, बट अदरवाइज मार्केट अभी बहुत बुलिश है। यहाँ पे ऑल्ट कॉइन्स काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। कार्डानो जिसके, जिसके बारे में हम लोगों ने लास्ट वीडियो में बात किया था कि कार्डानो का स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट लॉन्च होने वाला है और सेंटिमेंट्स काफ़ी बुलिश हैं कार्डानो को लेके, क्योंकि एक बार स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट आ गया तो बहुत सारे DeFi ऐप्स, डैप्स कार्डानो पे भी बनने लगेंगे, तो ये बुलिश जाता है। बट लास्ट वीडियो में हम लोग ने कवर किया था टू डॉलर का था, यहाँ पे टू पॉइंट वन नाइन पे ट्रेड हो रहा है। और ऑल टाइम हाई जो था कार्डानो का वो था 2.45, ये जो मार्च में था, सॉरी मई में था, राइट। सो मुझे लगता है कि ये नेक्स्ट Bull Run में जो आ रहा है इसमें भी बहुत सारे alt coins, usually bull run में बहुत सारे ऑल्ट कॉइन्स ही पंप, सारे ऑल्ट कॉइन्स पंप होते हैं, राइट। बट you know मुझे लगता है कि बहुत सारे ऑल्ट कॉइन्स से नया ऑल टाइम हाई फिर से बना सकते हैं। तो उसके क्या रीजंस हैं मैं आपको बताना चाहूँगा। तो सबसे पहली बात, जो पहले जो बहुत डिस्कशन हो रहा था काफ़ी लोग कि हम लोग एक बेयर मार्केट में आ गए थे क्योंकि बिटकॉइन 32, 35 के रेंज में ट्रेड हो रहा था, राइट। तो लोगों का ये मकसद था कि लोगों का ये भी ओपिनियन था कि मे बी हम लोग एक बेयर मार्केट का स्टार्ट हो गई है, अभी हम लोग को बेयर मार्केट लग जाएगा मे बी एक साल, दो साल, तीन साल, right. So I don't think कि जो साइक्लिक नेचर था क्रिप्टो मार्केट का कि मतलब एक बार Bull Run आना फिर दो तीन साल के बाद मार्केट स्टेबल हो जाना, राइट, I don't think कि ऐसा होगा। क्योंकि देखो 2016 में, 2017 में यहाँ पे ऐसा हुआ था, राइट। 2017 में यहाँ पे Bull Run आया था, फिर हम लोग को वेट करना पड़ा था, फिर 2020, 2000 यहाँ पे तीन साल एक नया Bull Run के लिए, right. So I don't think कि ऐसा कुछ अब होगा क्योंकि मार्केट अब कंडीशन बहुत अलग है, यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें बिल्ड हो रही हैं, राइट। सो ये तो मुझे लगता है बिल्कुल नहीं इतना वेट करना है आपको। इनफैक्ट मुझे लगता है कि जिस तरह से यहाँ पे डेवलपमेंट हो रहा है, आपको हर सिक्स मंथ्स, आपको हर वन ईयर में आपको यहाँ पे कुछ नया देखने को मिलेगा क्रिप्टो मार्केट्स में। तो यहाँ पे जो इस crypto bull run का जो 2.0 में जो बोल रहा हूँ उसका जो मेन रीज़न हो सकता है वो अगेन Ethereum ही हो सकता है, Ethereum एंड NFTs ही हो सकता है। तो मैंने आज ट्वीट किया था कि जो ICOs थी 2017 में, तो 2017 में ICOs का एक ट्रेंड था जहाँ पे नए प्रोजेक्ट्स आते थे और अपना टोकन लॉन्च करते थे Ethereum पे। उसके पहले टोकन लॉन्च करना बहुत आसान नहीं था, बट 2017 में Ethereum पे जब स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट आया तो बहुत सारे प्रोजेक्ट अपना टोकन लॉन्च करने लगे, टोकन सेल करने लगे। तो 2017 में ICOs ने Bull Run लाया। फिर DeFi 2020 में हम लोग ने बात करते कैसे DeFi एक बहुत बड़ा ट्रेंड होने वाला है और ऑब्वियसली आज DeFi अराउंड 83 बिलियन डॉलर है एंड I am sure ये 100 बिलियन बहुत ही जल्दी टच करेगा, मे बी अगले महीने में, अभी एक दो महीने में 100 बिलियन यहाँ पे हो जाएगा। तो DeFi में जो बिल्ड हो रहा था 2020 में, राइट, भले यहाँ पे मैंने 2020, 2021 में ही बोल रहा था, लास्ट जनवरी से स्टार्ट हुआ था, मई में हम लोग ने देखा था, बट मैं बोलूँगा कहीं ना कहीं उसकी तैयारी 2020 से ही हुई थी जब DeFi के tokens आने लगे थे, राइट। एंड जो NFTs का बूम हो रहा है, जो मैं, जिसके बारे में हम लोग ने, मैंने कल बताया था वीडियो में कि कैसे NFTs बहुत सारी बिक रही हैं ओपन सी पे, और in fact, uh, you know open सी का आप वॉल्यूम देखोगे, okay, open sea market, right, आपको याद है कल हम लोग ने बात किया था कल ओपन सी, uh, NFTs market की। यहाँ पे जो ट्रेडिंग वॉल्यूम है 76,240% इंक्रीज हो गया है ओपन सी का वॉल्यूम, मतलब इतनी ज़्यादा ट्रेडिंग हो रही है ओपन सी पे, राइट। और मुझे लगता है जो NFTs का है, जो NFTs का जो बूम चल रही है वो एक बहुत बड़ा रीज़न होगा 2021 के Bull Run के लिए। और अगर आप तीनों में एक कॉमन चीज़ देखोगे, चाहे वो ICOs हो, चाहे वो DeFi हो, चाहे वो NFTs हो, सो ICOs भी Ethereum की वजह से पॉसिबल हुआ था, DeFi भी Ethereum की वजह से ही पॉसिबल हुआ था और NFTs भी Ethereum की वजह से ही पॉसिबल। तो कहीं ना कहीं बहुत जो बड़ा फैक्टर है यहाँ पे वो है Ethereum। ओके, नाउ Ethereum की अगर बात किया जाए तो Ethereum में एक बहुत बड़ा इवेंट हुआ है E1559, जो आपको याद है, जो मैंने बता दिया था, भले सब लोग डिस्कस नहीं करते इसको, but I think this is one of the most important event जिसका इफेक्ट हम लोग को यहाँ पे दिख रहा है ऑलरेडी। यहाँ पे 43,000 Ethereum बर्न हो चुके हैं यहाँ पे, राइट, मतलब तीन, three point two three Ethereum every minute burn हो रहे हैं। आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है ये वाला 3.23 Ethereum एवरी मिनट यहाँ पे बर्न हो रहे हैं और 43,000 Ethereum बर्न हो चुका है ये पिछले वीक में, राइट, जब से ई जब से ये इम्प्लीमेंट हुआ है E1559।
तो आप इसका कैलकुलेशन कर लो मिलियन डॉलर्स में कितना होता है, forty three thousand fifty two into three thousand three hundred जो भी आप कर लो, राइट। सो इतना मिलियंस का Ethereum ऑलरेडी बर्न हो रहा है, यहाँ पे डिफ्लेशनरी हो रहा है। और एक तरफ से यहाँ पे Ethereum बर्न हो रहा है, और जबकि ये Ethereum पहले बर्न नहीं होता था, ये Ethereum पहले माइनर्स को जाता था। तो माइनर्स क्या करता था, माइनर्स उसको सेल आउट करता था, राइट। और उससे Ethereum का प्राइस उतना पंप नहीं होगा क्योंकि वहाँ पे Ethereum की सेलिंग चालू है। बट यहाँ पे ये Ethereum बर्न हो रहा है, मतलब ये Ethereum कोई सेल नहीं कर सकता, राइट। तो यहाँ पे Ethereum की प्राइस पे बहुत ज़्यादा फर्क पड़ेगा, या हंड्रेड मिलियन होता है कुछ, हंड्रेड मिलियन के आसपास Ethereum बर्न हो चुका है फर्स्ट वीक में, राइट। बट उससे भी बड़ा इवेंट जो होने वाला है, तो पहला इवेंट तो था ये E1559 जो मैंने आपको बता दिया, और यहाँ पे उसके रिजल्ट अपने आंखों के सामने ही दिख रहे हैं, मिलियंस ऑफ Ethereum बर्न हो रहे हैं। बट जो उससे भी बड़ा Ethereum में इवेंट होने वाला है वो है Arbitrum. Now Arbitrum क्या है? Arbitrum is a scaling solution, layer 2 solution for Ethereum dApp, the next generation layer 2 for Ethereum dApps. Use your favorite tool and school. तो Arbitrum ऑनेस्टली ये जो Ethereum की कम्युनिटी है उनके लिए बहुत अवेटेड अपग्रेड रहा है, not upgrade but scaling solution में बोलूँगा इसको। वाई? Because uh, यहाँ पे आप देखोगे अगर तो बहुत सारे projects, for example Aave, Alchemy, Ami dot finance, Anchor, AnySwap, Balancer, Band Protocol, बहुत सारे प्रोजेक्ट ऑलरेडी रेडी हैं डिप्लॉय करने के लिए Arbitrum पे। सो Arbitrum पे बहुत ज़्यादा फर्क आएगा you know fees में, Ethereum के फीस में। तो यहाँ पे बहुत सारे प्रोजेक्ट you know wait कर रहे हैं Arbitrum का ताकि उस पर डिप्लॉय कर सकें। तो ये बहुत ही मेजर रोल प्ले करने वाला है Ethereum के इकोसिस्टम में। तो यहाँ पे अगर आप इनकी पार्टनरशिप देखोगे तो Arbitrum इकोसिस्टम, यूनिस्वैप डेक्सेस में, यूनिस्वैप, कर्व, सुशीस्वैप, डोडो, ये सब डिप्लॉय करेंगे। तो Arbitrum एक बहुत ही बड़ा इवेंट है <laughs> after the E1559. It is not an event, it is an scaling solution, but ये ऐसा स्केलिंग सोल्यूशन है जो Ethereum के जो बिल्डर्स हैं काफ़ी दिनों से वेट कर रहे हैं, और this would be a game changer for Ethereum, जो Ethereum की प्राइस को I will not be surprised कि अगर 5000 भी टच कर दे, बिकॉज यहाँ पे एक तरफ से तो बर्निंग चालू है, Ethereum की बर्निंग चालू है जो यहाँ पे हम लोग को दिख रहा है, वहीं दूसरी तरफ अब Arbitrum Ethereum पे बनाना और Ethereum को यूज़ करना और भी आसान करेगा। फीस बहुत कम हो जाएगी। हम लोग ने बात किया था कि E1559 में फ़ीस कम नहीं हुई है, अब फीस कम हो जाएगी Arbitrum से, क्योंकि ये लेयर टू सोल्यूशन है, राइट। सो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट अपग्रेड होने वाला है Ethereum के लिए, राइट, जो Ethereum के प्राइस को 5000 ईजिली पुश कर सकता है, and of course because of DeFi, because of NFTs, next bull run भी ला सकता है।